हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel Financial Siksha में वापस स्वागत है। मुझे आशा है कि आप सब अच्छे होंगे। आज हम एक बहुत पॉपुलर Budget नियम के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं, जो है 50 30 20 Budget Rule. अपने पैसों को सही से Manage करने के लिए ये एक सबसे आसान और कारगर नियम है। पैसा तो हर कोई इनकम कर रहा है, लेकिन सक्सेसफुल वो ही बन पाते हैं जिन्हें समय और पैसे को सही से Manage करना आता है, नहीं तो जिंदगी भर गधा जैसा मेहनत करते रहना होगा। महीना के अंत में ज़्यादातर लोगों के हाथ में कुछ नहीं बचता है। लोग जितना कमाते हैं उतना खर्च कर देते हैं, फ्यूचर के लिए Saving के नाम पे कुछ नहीं। लोगों के पास दस बहाने होते हैं, जैसे कि बढ़ती हुई महंगाई, कम सैलरी, सरकार कुछ नहीं कर रही, वगैरह वगैरह। लेकिन ये सब बहाने सच्चाई से दूर भागने की बस कुछ जरिया है। जब तक आप Saving को एक आदत में नहीं बदलेंगे तब तक ऐसा ही चलता रहेगा। 50 30 20 नियम आपको डिसिप्लिन बनाता है। ये आपके मेहनत के पैसे को कहाँ कितना लगाना है तय करने में आपकी मदद करता है। चलिए नियम को विस्तार से समझते हैं और एक बेहतर भविष्य के लिए कदम बढ़ाते हैं। 50% नीड्स यानी जरूरतों के लिए। इनकम के 50% पैसे को आवश्यक जरूरतों पे लगाए। प्राइमरी नीड्स जैसे कि जीवित रहने के लिए खाना, पहनने के लिए कपड़े और रहने के लिए घर। बिजली bill, gas bill, life insurance, medical insurance, medical खर्चा आदि भी ऐसे जरूरतें हैं जिसके बिना हम आसान जिंदगी जी नहीं सकते। होम लोन के ईएमआई या घर का किराया, ग्रोसरी के खर्चे और पहनने के लिए बेसिक कपड़े नीड्स के लिस्ट में सबसे ऊपर आते हैं। लेकिन कोई भी एंटरटेनमेंट के खर्चों को आप ज़रूरत में नहीं ले सकते, जैसे कि cable TV, movie subscription, theatre में फिल्म देखने जाना आदि। ज़रूरतों के नाम पर आप हिसाब से ज़्यादा एक्सपेंसिव लाइफस्टाइल लीड करेंगे तो वो होगा खुद को बेवकूफ़ बनाना। आपको अपना लाइफस्टाइल को इनकम के हिसाब से सेट करना होगा। उदाहरण के लिए, अगर आपका मासिक आय तीस हज़ार रुपये है तो फिर पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर ऊपर बताए गए सारे नीड्स पूरी होनी चाहिए। अगर उतने पैसे से नीड्स पूरा नहीं हो रहे तो फिर आपको इनकम बढ़ाने में ध्यान देना होगा। रूल इज रूल, या तो लाइफस्टाइल को एडजस्ट करे, नहीं तो इनकम को बढ़ाए। इनकम के 50% अमाउंट से ज़्यादा आप नीड्स पे खर्चा कभी नहीं करेंगे। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले बोलना चाहता हूं कि ऐसा वैल्यूएबल वीडियो बनाने के लिए हमें बहुत समय और मेहनत लगता है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट्स करें और हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑल पर सेट कर दे ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत पाए। अब आते हैं खर्चों की अगली कैटेगरी पे, 30% वांट्स यानी चाहत के लिए। सिर्फ नीड्स को पूरा करके हम जिंदगी तो जी लेंगे, लेकिन लाइफ को फुली एंजॉय करने के लिए हमारे चाहतों का भी थोड़ा ख्याल रखना होगा। वांट्स कैटेगरी में वो चीज़ आते हैं जो हमारी ज़िंदगी को खुशहाल, आसान और मनोरंजक बनाते हैं।
जैसे कि कभी कभी बाहर डिनर करना, थिएटर में मूवीज देखने जाना, वेकेशन पे जाना आदि। घर पर एक्सरसाइज करके भी हम फिट रह सकते हैं, लेकिन जिम जाके कुछ अलग खुशी मिलती है। स्प्लेंडर बाइक से काम चल रही है, लेकिन चौक के लिए बुलेट खरीदना, चार चौंसठ जीबी वाला फ़ोन से काम तो चल ही रहा है, लेकिन आठ दो सौ छप्पन पे अपग्रेड करना, थर्टी टू इंच टीवी काफ़ी है छोटा परिवार के लिए, लेकिन पचपन इंच में अलग ही खुशी मिलती है। ऐसे हजारों उदाहरण हैं जिसके बिना हम बिना किसी तकलीफ के ज़िंदगी जी सकते हैं, लेकिन यह हमें खुशियां बहुत देते हैं। सिर्फ बेहतर भविष्य के बारे में सोचते सोचते अगर चाहतों को दबाते जाएंगे तो ज़िंदगी रुखी सुखी बन जाएगी। इसीलिए कभी कभी मन और दिल की भी सुननी होगी, लेकिन उस वक्त आपको दिमाग से खर्च करना होगा। इनकम के ज़्यादा से ज़्यादा तीस प्रतिशत अमाउंट आपको आपके चाहतों के लिए खर्च करना है। उदाहरण के लिए, अगर आप मासिक तीस हज़ार कमाते हैं, चाहतों को पूरा करने के लिए आप नौ हज़ार से ज़्यादा खर्चा नहीं कर सकते। ये प्रतिशत हमेशा कम करने का प्रयास करें। अब आते हैं सबसे आखिरी लेकिन सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा पर, बीस प्रतिशत सेविंग यानी बचत। एक खुशहाल वर्तमान जीने के साथ साथ एक बेहतर भविष्य की योजना बनाने के लिए सेविंग सबसे अहम है। इसीलिए इनकम का एक हिस्सा हमें सेविंग्स के नाम पर फिक्स करना होगा, वो है आपके इनकम के कम से कम बीस प्रतिशत राशि। इमरजेंसी फंड इकट्ठा करना, ज़्यादा ब्याज वाले लोन्स के रीपेमेंट, पीपीएफ अकाउंट में पैसा डालना, mutual funds, long term stocks investing आदि सेविंग्स के अंदर आते हैं। इमरजेंसी फंड का इंपॉर्टेंस को पहले से ही हमने कोई बार चर्चा की है। आपके पास कम से कम छह महीने के नीड्स के खर्चों के बराबर इमरजेंसी फंड तो होना ही चाहिए। इमरजेंसी फंड के पैसे को एक अलग सेविंग अकाउंट में डिपॉजिट करें, जहां आप स्वैप फैसिलिटी उपलब्ध करा के एफडी के बराबर इंटरेस्ट भी अर्न कर सकते हैं। रिटायरमेंट के लिए आप पीपीएफ और एनपीएस का सहारा ले सकते हैं, जहां आपको जोखिम मुक्त हाई रिटर्न मिलते हैं। इतिहास गवाह है कि आज तक शेयर बाजार से ज़्यादा रिटर्न कोई नहीं दे पाया है, इसीलिए आपको सेविंग के बीस प्रतिशत की कुछ हिस्सा शेयर बाजार में भी निवेश करना चाहिए। शुरुआत में इंडेक्स म्यूचुअल फंड को चुनिए, जहां आपको मिलेगा टॉप कंपनियों के बेहतरीन डाइवर्सिफिकेशन। उदाहरण के लिए, अगर आपके मंथली इनकम थर्टी थाउजेंड रुपये है, कम से कम छः हज़ार रुपये आपको हर महीने सेविंग करना होगा। अब ये छः हज़ार में से टू थाउजेंड इन्वेस्ट करें पीपीएफ या एनपीएस में और बाकी के फोर थाउजेंड इंडेक्स म्यूचुअल फंड में। इन्वेस्टिंग का ये मेथड आपको इमरजेंसी फंड और कोई भी हाई इंटरेस्ट लोन चुकाने के बाद ही लागू करना है, क्योंकि पहले लोन चुका के ब्याज बचाना भी सेविंग का ही एक हिस्सा है। इन्वेस्टिंग का ये तरीका को हमारे पॉपुलर वीडियो Money management में हमने पहले ही विस्तार से चर्चा की है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कृपया वो वीडियो को देखें।
फ्रेंड्स, एक बैलेंस्ड, खुशहाल जिंदगी के लिए ज़रूरत, चाहत और बचत तीनों ही महत्वपूर्ण है। लेकिन अगर फ्यूचर को ज़्यादा बेहतर बनाना है, फिर आपको ज़रूरत और चाहतों को थोड़ा कंट्रोल करके Saving को बढ़ाने की हमेशा कोशिश करनी चाहिए। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही एक ज़रूरी विषय के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon.